राश्ट्रिय पोशन महा के तहत प्रदेश भर में जन जाग रुकता कारिकरम आयोजित किये जा रहे हैं आम नागरिकों को पोशन आहर की जानकारी देकर उन्हें स्वस्त रहने की सला दी जा रही है आदिवासी और ग्रामीन आबादी बहुल बैतूल जिले में राश्ट्रिय पोशन महा के तहत रविवार को जिला चिकसाले बैतूल में मा शारदा साहता समीती द्वारा बिटिया दिवस का आयोजन किया गया इस अफसर पर नवजाद 12 बैटियों को माता सरस्वती लक्ष्मी और दुरगा के रूप में चान्दी के लौकेट भेट किये गए साथी उनकी माताओं को साल और शौल और बुके देकर गौरव सम्मान से नवासा गया माताओं को पोशन किट भी प्रदान की गई कारिक्रम में माशारदा साहता समीती संस्था ने नवजाद बेटियों की माताओं को बेटियों के जन पर गौरव महसूस करने के लिए प्रोसाहित किया इस अफसर पर बेटियों की माताओं को भी सम्मानित किया गया कारिक्रम के दौरान माताओं और बेटियों की आरती उतारी गई और उन्हें संतुलित भोजन के साथ मोटे अनाजों का सेवन करने की सला दी गई इसकी साथ ही जंक फूड से बचने की शपत दिलाई गई आयोचित को ने बताया कि भारतिय समाज में आज भी बेटियों और बेटों के बीच अंतर समझा जाता है बेटियों के जन्म को सम्मानित और विशेश बनाने के लिए ये कारिक्रम आयोचित किया गया है संस्था पिछले कई वर्षों से बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, अभियान के अंतरगत ये कारिक्रम आयोचित कर रही है बेटी दिवस के उप्रक्स में हमें बेटी के लिए और अपने को स्वास्त रहने के लिए पोष्टी काहर, मुंग डाले, उड़ा, मुंग डाल, तुवल डाल, हरीशब जीया, विटामिन वाले और जुहार बाजरा कुटकी ये उप्योग में लाना चाहिए ताकि बच्ची भी स्वस्त्र है, मा बेटी दोनों स्वस्त्र है सके और हमारे घर लच मी आई है, तो अच्छा घाना, पीना, उनका ध्यान रखना चाहिए और सब को पता रहना चाहिए कि अच्छा खाना क्या होता है, हां किस टाइप का खाना खाना चाहिए और खाने में क्या-क्या होना चाहिए, अनाज में मोटे अनाज होना चाहिए प्रधान मंत्री जी के द्वारा पोशन माहा का आयोजन किया जा रहा है, उस उप्लक्ष में हम लोगों ने शीरी अन और जो मोटे अनाज हैं, उन सभी के बारे में इनको जानकारी दी गई, कि जंक फूड से हम लोगों को बच्चों को बचाना है, और सेहत के लिए शीरी अन